नमस्कार, स्वागत है आपका TNP NEWS में और मैं हूं आपके साथ स्मिता उपाध्याय। यूपी में बीजेपी की प्रचंड जीत के बाद विपक्ष लगातार दावे कर रहा है कि ईवीएम में धांधली की वजह से बीजेपी ने यह प्रचंड जीत हासिल की है और इसी वजह से विपक्ष कतई मानने को तैयार नहीं है कि यह बीजेपी चुनाव जीती है। तो इसी पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं बृजेश पांडे जी, जो कि कांग्रेस के मनरेगा समिति के प्रदेश संयोजक रह चुके हैं। नमस्कार सर, और स्वागत है आपका हमारे शो में।
धन्यवाद मैम, धन्यवाद।
बृजेश पांडे जी का कहना है कि ईवीएम में धांधली पॉसिबल है, जिसकी वजह से ये जनता को जागरूक करना चाहते हैं और जनता से सुप्रीम कोर्ट में याचिका दिलाना चाहते हैं कि ईवीएम को हटाकर बैलेट पेपर से चुनाव किया जाए। सर, क्यों चाहते हैं, क्यों आपको लगता है कि ईवीएम में धांधली पॉसिबल है?
देखिए, मैं इसलिए ये कह रहा हूँ कि मैंने ये पहला चुनाव अपनी ज़िंदगी में देखा जो जनता की चर्चाओं के विपरीत जिसका रिजल्ट है। और आपको मैं ये बताना चाहता हूँ, अपने आपके चैनल के माध्यम से मैं अपने देश के सभी दर्शकों को ये बताना चाहता हूँ कि मुझे चुनाव आयोग बहुत उच्च संस्था है हमारे देश की, उस पर मुझे कोई उंगली उठाने का मेरा कोई अधिकार नहीं है। लेकिन कुछ ऐसी परिस्थितियां हैं जिसके कारण मजबूरन मुझे ये कहना पड़ रहा है कि हमारे देश के लोकतंत्र को अगर स्वस्थ रखना है और मतदाता का विश्वास इसमें रहना चाहिए कि वो वोट दे रहा है तो उसका वोट जहां वो दे रहा है वहीं पड़ रहा है। इस बात के लिए चुनाव आयोग को आगे बढ़ करके मतदाता के शंका का वो करना चाहिए, क्या कहते हैं, शंका का निराकरण करना चाहिए। मैं इस बात को इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जे पूरे विश्व में जितने भी विकसित देश हैं, आप सभी लोग जानते हैं कि सारे विकसित देश जो है वो आज इलेक्ट्रॉनिक माध्यम और तमाम तरीके के मशीनरीज के माध्यम में हमसे आपसे कहीं बहुत ज़्यादा आगे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उनके यहाँ बैलेट पेपर से चुनाव होता है, ईवीएम के द्वारा वो चुनाव नहीं कराते हैं, क्योंकि उनका ये मानना है कि मशीन जो है वो कहीं ना कहीं उसको हैक भी किया जा सकता है, उसको टेम्पर भी किया जा सकता है और भी तमाम उसमें गड़बड़ियां पैदा की जा सकती हैं। ईवीएम से चुनाव क्यों नहीं होना चाहिए और बैलेट पेपर से चुनाव क्यों होना चाहिए? क्योंकि बैलेट पेपर से चुनाव जब हम कराने जाते हैं, जब हम डालने जाते हैं मत, तो जब हम मतदान केंद्र में घुसते हैं तो हमको बैलेट पेपर दिया जाता है और उसके बैलेट पेपर की काउंटर फाइल पर हमारा सिग्नेचर होता है। हम अपनी नंगी आंखों से देखते हैं कि हम किस मोहर पर या किस निशान पर हम अपनी मोहर लगा रहे हैं, तो हमारा ये विश्वास कहीं ना कहीं अंदर से मजबूत रहता है कि हमने अपनी आंखों से देख करके मोहर लगाई है। लेकिन ईवीएम पर जब हम वोट डालने जाते हैं तो हम उस निशान के आगे के बटन को दबा देते हैं और उसके बाद हमको ये जानकारी नहीं है, कोई गारंटी हमारे पास नहीं है कि हमारा वोट वहीं पड़ा जहां मैंने जिस निशान के आगे डाला।
लेकिन आप किस तरह से आम जनता को जागरूक करेंगे? Because
हम अपने संगठन के माध्यम से जनता के बीच में जाएंगे, हम आपके चैनल के माध्यम से जनता के बीच जा ही रहे हैं, उनसे हम ये बता रहे हैं कि आपका विश्वास मजबूत हो, इसके लिए आप पत्र याचिका के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट से ये मांग करिए कि हमारा चुनाव बैलेट से कराया जाए या 100% पर्चियों का मिलान ईवीएम से के में पड़े वोटों से कराया जाए।
ठीक है सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमसे बातचीत करने के लिए। तो बृजेश पांडे जी का कहना है कि वो आ, आम जनता के बीच जाएंगे और आम जनता को जागरूक करेंगे और उनसे गुजारिश करेंगे कि वो सुप्रीम कोर्ट में याचिका डाले जिससे कि बैलेट पेपर से चुनाव हो, ईवीएम को हटा दिया जाए। और उनका ये भी मानना है कि अगर ईवीएम भी रहता है तो वीवीपैट से चुनाव कराया जाए। कैमरा पर्सन मनीष के साथ स्मिता उपाध्याय, दिल्ली।